प्रणाम आप सभी को नमस्कार फिलाल एक अपडेट के तोर पे जो जूनियर कल एड़ेड जूनियर पे जो रिजल्ट जारी हुआ है उसमें कुछ फेर बदल हुए हैं और सम्थिंग कुछ तीन हजार अभ्ध्यार थे जो पहले तो सफल थे फिर बाद में बिफल हो गए हैं और उसमें OMR करेक्शन को लेकर मानिय इलहावाद हाई कोट में एक दो मामले आज भी विचारा धिन मामले चल रहे हैं जिस पे अभी तक मामला पेंडिंग चल ला मानिय कोट में फिलहाल इस पर रिजल्ट जारी हो चुका है और रिजल्ट जारी होने का जो ही सुचना है वह सुचना आपको इस्क्रीन पे दिख रहा है और आल्रेडी पेपर कटिंग्स तो बहुत सारे घूम रहे हैं इन में से सबसे प्रमुख रूप से आप ध्यान से अगर देखें तो कितने अभ्यार्थी सफल हुए और कितने असफल हुए उपर आप लोग देख सकते हैं जूनियर हाई इसकूल प्रधाना अध्यापक सहायक अध्यापक चैन परिक्षा 2021 के संसोधित प्रड़राम का प्रकासन ठीक है इसमें मुख्य तवर से आप लोग देख सकते हैं कि परिक्षा का अस्तर क्या था सहायक अध्यापक और जो प्रधाना अध्यापक प्रथम प्रस्न पत्र था उसमें पंजेकरित कितने हुए थे चात्र 3,35,491 और संब्रित कितने हुए 2,71,000 संब्रित हुए थे जिसमें उत्रड हुए 42,066 और जो प्रधाना अध्यापक का दुईति प्रस्न पत्र है उसमें 15,444 चात्र सफल हुए है तो ऐसे सब मिलाकर अगर देखा जाए तो रिजल्ट में जो फिर फिर हुआ था उससे सुधार करके और रिजल्ट जारी किया गया है क्योंकि तमाम चात्रों का मामला फंसा पड़ा था जिसे सुधार किया गया योग के तरफ से सुधार करने के बाद इसे जारी कर दिया गया इसमें आप लोग देख सकते हैं जुनियर हाई स्कूल प्रधाना अध्यापक सहायक अध्यापक चैन परिक्षा 2021 के दिनांक 1511-2021 को घोसित संपूर परिक्षा फल का पुर्व क्या दिया है पुर्व मुल्यांकन कराय जाने के उपरांद पुर्व घोसित परिक्षा फल दिना दिनांक 6-9-2022 को घोसित किया जाता है ठीक है और इसमें आप लोग देख सकते हैं अभ्यार्थी उक्त संसोधित परिक्षा प्रड़ाम का अवलोकन दिनांक 7-9-2022 के अपरांद से बेव साइट पे यहाँ अपलोड हो जाएगा तो कल का रिजल्ट अपलोड हो चुका है और इसमें आप ही आपको जोश्ट हम आगे इसक्रीन पर दिखाएंगे कि जो हेर फिर हुआ था जैसे कि कुछ अभ्यार्थी पहले सफल हो गया थे फिर बाद में उन्हें विफल किया गया उनका भी मामला अभी पेपर में सो कर रहा है तीन हजार से उपर अभ्यार्थी ऐ जो पहले सफल थे फिर बाद में विफल हुए है क्योंकि उसमें कुछ गड़बढ़िया हुई थी जो सफल अभ्यार्थी थे उनको विफल किया गया था फेल कर दिया गया था और जो सफल थे उनको सफल कर दिया गया था जैसे कि आप दोग देख सकते हैं पुरों में सफल 3379 अभ्यार्थी हुए फेल इसमें देखिया रहा है कि प्रदेश के 3049 सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापकों के 1504 और प्रधना अध्यापकों के 390 पदो पर भरती के लिए 17 अक्टूबर 2021 को आयो जीत लिखित परिक्षा का संसोधीत प्रडाम मंगलबार को जारी हो गया सच्यू परिक्षा नियामक अनिल भुसर अनिल भुसर चतरवेदी की योर से खोसित संसोधीत प्रडाम में पुरो में सफल 3379 अभ्यार्थी फेल हो गये हैं सहायक अध्यापकों की भरती के लिए परिक्षा में समले 27 अभ्यार्थियों में से 42,006 जबकी प्रधाना अध्यापकों की भरती के लिए 14,931 अभ्यार्थियों में से 1544 को सफल घोसित किया गया इससे पहले 15 नुवंबर 2021 को ततकालेन सच्चिव संजे कुमार उपाध्याई की ओर से घोसित प्रड़ाम में सहायक अध्यापकों के लिए 45,257 और अध्यापकों की भरती के लिए 1722 अभ्यार्थियों को सफल घोसित किया गया था सच्चिव ने इसपष्ट किया कि संसोधित प्रड़ाम बुद्वार अफरान से ब्योसाइट पर 24 सितंबर तक उपलब्द रहेगा और क्या दे रहा है सैक्डों की संख्या में अभ्यार्थियों की कापियां जाच दी गई थी जो उप्यूक्त नहीं थे तो इसमें जो फिर बदल हुआ था फिर बदल के कारण बहुत सारी समस्या आई होई थी और मैंने पहले ही बताया था कि जो मामले वो यमार करेक्शन को लेके जो आयोक के दोरा गलतिया होई थी वह मामला आज भी विचारा धिन चला मानी अलहबाद हाई कोर्ट में और इस तरीके से तमाम जो आयोक की तरब से जो भी गड़बडिया रहती है तो आयोक को जहां लग रहा है कि नहीं यहां अगर हम बिफल हो जाएंगे और जनता में गलत संदेश जाएगा वहाँ सरकार तुरंत उस पे सुधार करवा लेती है लेकिन अब जैसे UPTAT के अपर प्राइमरी या प्राइमरी या फिर एड़ेट जूनियर का OEMR करेक्शन का जो मामला है आज तक हर जगा खारीज हो जाता था लेकिन इस बार बड़े मजबूती पक्ष के साथ लड़ा गया था मामला मान्य कोट में नोटिस हुआ आयोग को नोटिस भेजा गया और उसमें जवाब दाखिल की भी प्रक्रिया की गई लेकिन अगली सुनवाई की तारीख अभी निर्धारित नहीं हुई है जिस बज़ा से अभी मामले पर सुनवाई नहीं फैसला नहीं हो पाया है लेकिन मैं इतना कहना चाहूंगा कि धैरी रखें अगर सुधार होता है और सुधार करके जितने भी अभ्यार्थी कोट में उपस्तित हो रहे हैं जो याची बने है संभवता उनका कहीं न कहीं सुधार अगर वोने के बाद अगर लड़के सफल होते हैं तो उनका रिजल्ट दुबारा रिवाईट सुधार करके और जारी किया जाएगा अगर कोट से आदेश पाजेटिव आता है तो सुधार होगा नहीं आता है तो खर कोई बात नहीं बाकि धन्यवाद